मिस्टर एक्स की तरफ सब सभी साथ मेरा प्यार भरा नमस्कार। मित्रों, आज तारीख है आठ दिसंबर और रात्रि के लगभग साढ़े आठ बजने वाले हैं। तो मित्रों आ, कुछ आगे की चीज़ें और कुछ पीछे घटी हुई चीज़ों पर मैं डिस्कशन करना चाहूँगा आप लोगों के साथ में। तो सबसे पहली बात तो ये है कि जो लोग ये कह रहे हैं कि सत्ताईस हज़ार सीटें सिर्फ जिला आवंटन के लिए रोकी गई हैं, ठीक है, आपकी बातें मान लेते हैं और भी सारी चीज़ें हम मान लेते हैं, लेकिन एक बात हमें बताइए, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर ये है एक लाख सैंतीस हज़ार की वैकेंसी आपको कंप्लीट करनी है दो चरणों में। तो ये तो बात पक्की है कि ये वैकेंसीज तीसरी वैकेंसी में कभी नहीं जा सकती, ठीक है। अब अगली वाली भर्ती आई है उनहत्तर हज़ार की, तो अगली इसमें बचेंगी अड़सठ हज़ार सीटें। अड़सठ हज़ार सीटों में से जितनी बाकी इकतालीस हज़ार से बचा के जो माइनस होंगी, अड़सठ हज़ार से माइनस करके इकतालीस हज़ार बचेंगी, जितनी भी सीट्स होंगी वो सब कहीं ना कहीं आप लोगों से या तीस तैंतीस कट ऑफ पीड़ितों से भरने की पूरी पूरी संभावनाएँ हैं। इस बात में कोई दो राय नहीं है, ठीक है मित्रों। और दूसरी चीज़ जो है वो ये है कि जो कोर्ट की जो अपडेट है, कोर्ट में अभी आपका केस जो है उसके सुने जाने के चांसेस काफ़ी बढ़ गए हैं दस तारीख को। उसका कारण ये है कि वो एडिशनल से डेली कॉज में आ गया है और डेली कॉज में मेंशन करवाना काफ़ी हद तक ज़्यादा आसान होता है बनस्पत एडिशनल के। तो आपकी सुनवाई होने के चांसेस दस तारीख को काफ़ी प्रबल हैं। प्रबल बोल रहा हूँ, बाकी देखो ऐसा है कोर्ट में सब कुछ आपके हाथ में कभी नहीं होता, आप लोग कोसने लगते हो उन सब लोगों को, ये अच्छी चीज़ें नहीं लगती। जो चीज़ लोग कार्य कर रहे हैं उनको कार्य भी नहीं करने देते और दूसरा उनको वो कोसने लगते हैं, वो घर से बैठे हुए, ये अच्छी बात नहीं है, ठीक है मित्रों। तीसरी चीज़ जो कुछ लोग लगे हुए हैं कैलकुलेशंस करने में कि बीएड बाहर होगा या बीएड अंदर होगा, दोस्तों आप लोग छः तारीख को एग्ज़ाम होगा, सिर्फ इतनी बात दिमाग में मान डाल के चलें और अपना बेस्ट देने की कोशिश करें। सारी चीज़ें आपके हाथ में नहीं, कौन बाहर होगा कौन अंदर होगा, इन सब ना लगाएं तो ज़्यादा बेहतर होगा, ठीक है मित्रों। जब आपसे बोला गया था हर उन चीज़ों में दिमाग लगाइए, तब आपने लगाया नहीं, ठीक है। आप बोल रहे हैं आप कट ऑफ लगनी चाहिए, जब उसमें धरना करने के लिए तैयार हैं। जब आपसे तीस तैंतीस के लिए बोला जाता था तो आप लोग घर से निकलने को तैयार नहीं होते थे, अब आप कट ऑफ लगाने के लिए धरना देने को तैयार हैं, ठीक है। जो चीज़ आपको आसानी से मिल रही थी उसके लिए कोई आने को तैयार नहीं था। जो चीज़ में इतनी मुश्किल है, अभी कट ऑफ लगेगी, उसके बाद एग्ज़ाम देंगे, उसमें पास होंगे कि फेल होंगे ये भी नहीं पता, ठीक है। जो पास होंगे वे वेल एंड गुड, जो तीस तैंतीस पीड़ित हैं वो फेल होंगे, वो फिर वापस बोलेंगे नहीं तीस तैंतीस होना चाहिए। तो आप मेंटली स्टेट अपनी क्लियर करिए, ठीक है। और जो भी कुछ हो, चीज़ें अलग रहेंगी, लेकिन जो चीज़ें हों वो होती रहेंगी। आप अपनी तैयारी जारी रखिए, इन सब चीज़ों में ज़्यादा दिमाग मत लगाइए, जो कुछ होगा होने दीजिए, ठीक है। अगर इस तरह से सोचेंगे तो फिर इन सब चीज़ों में ही रह जाएंगे, वकील बनेंगे कि अध्यापक, आप खुद सोच लीजिएगा, ठीक है।
तीसरी चीज़ ये है कि मैंने आप लोगों से बोला था कि सीबीआई को कंप्लेंट करिए। आप लोगों को पता है कौन कौन लोग ऐसे हैं, कल्प्रिट्स हैं, ब्लैक शीप्स हैं, जो जो धांधली के थ्रू या गलत रास्तों के थ्रू अंदर गए हुए हैं। ठीक है, अब कुछ लोग कहेंगे कि नहीं यार इसमें तो भर्ती रद्द हो जाएगी, ये होगा वो होगा। तो दोस्तों जो होगा गलत के साथ गलत होना ज़रूरी है, सही के साथ सही होना ज़रूरी है। अगर गलत आदमी के साथ गलत होगा तो सही होगा, कोई दिक्कत नहीं। गलत आदमी बाहर होगा उसमें कोई गलती नहीं। आप गलत को रिपोर्ट कर रहे हो, भ्रष्टाचार के खिलाफ बोल रहे हो, उसमें कोई गलती नहीं है। अगर आप गलत के खिलाफ नहीं बोलते हो तो आप गलत हो। ठीक है, तो आप अपना स्टैंड आप हो कहाँ पे, किस तरफ हो। भर्ती में आप अभी भी नहीं हो, वो छोड़ दीजिए, हो या ना हो। मैं तो सबसे बोलूँगा, जो चयनित है उनसे भी बोलूँगा कि जो आपको आपके जान पहचान में हो, आपको लगता है गलत तरीके से अंदर आया है, और काफ़ी तो नेता हैं, बड़े बड़े नेता लोग भी हैं इसमें, आप भी लोग जानते हो सबको। ठीक है, जितने वीडियोज़ हैं, जितने प्रूफ हैं, जितने भी आपके वीडियो हैं, प्रूफ हैं, सब सीबीआई को देने की कोशिश करिए। ठीक है, किसी भी तरह उन तक पहुंचाने की कोशिश करिए। नंबर आपको दिया गया था, हो सकेगा तो मैं ईमेल आईडी भी आपको प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है, तो ये सब चीज़ें हो सक डिस्क्रिप्शन लिंक में भी मैं डलवा दूंगा, डिस्क्रिप्शन में या कहीं भी, या फिर व्हाट्सएप पे शेयर कर दिया जाएगा। तो जो ईमेल आईडीज़ है उस पर भी आप साक्ष्य प्रस्तुत कर सकते हैं। ठीक है मित्रों, अब कुछ लोग बोल रहे हैं कि इसमें हमें प्रूफ देना होगा। प्रूफ देने की ज़रूरत नहीं है, प्रूफ खुद निकाल लेगी सीबीआई, उसके लिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ इतने बताने कि आपकी जो रिपोर्ट हो वो पक्की हो, आपकी शिकायत हो वो पूरी हंड्रेड परसेंट सही हो। और आप लोग इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं, आप अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार रहे हैं। आप सिस्टम को साफ़ करने का एक अच्छा मौका मिला है आप लोगों को आगे की, आपके फ्यूचर की जनरेशन्स के लिए, तो आप उसके लिए तैयार नहीं हो। अगर आप सोचते हो कि मैं भर्ती के विरोधी हूँ तो आप गलत आदमी का ऑडियो सुन रहे हो। मैं भर्ती का विरोधी नहीं हूँ, मैं गलत लो, लोगों के विरोधी हूँ, और उसमें मुझे नहीं लगता मैं कुछ गलत कार्य कर रहा हूँ। अगर आपको लगता है मैं गलत हूँ तो मैं ठीक है, मैं ऐसे ही गलत ही ठीक हूँ फिर। ठीक है, आप लोगों से सलाह लेने की मुझे आवश्यकता नहीं है इस बारे में। ठीक है, और चीज़ कुछ लोग कमेंट करते हैं कि मैंने पैसा खा लिया, किसी बंदे ने मेरे अकाउंट में एक रुपया भी डाला हो या मैंने किसी से मांगा हो तो मुझे बताए। खैर छोड़ दीजिए, अब लोगों को काम है कहना। तो मित्रों, अब आप कंप्लेंट करिए जल्दी से जल्दी, जितना जल्दी हो सके। दो तीन दिन है आपके पास, ज़्यादा दिन नहीं है, ज़्यादा समय नहीं है। ठीक है, कुछ जिन जिन लोगों को आप जानते हो कि इनके पास साक्ष्य हैं उसके बारे में भी बताएं। कुछ इलाहाबाद के मित्र बंधु हैं, उनके पास काफ़ी साक्ष्य हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा वो भी सीबीआई को साक्ष्य प्रस्तुत करें और उनकी इन्फॉर्मेशन भी सीबीआई को दी जाए कि किन लोगों के पास क्या-क्या साक्ष्य हो सकते हैं। ठीक है, तो ये सब कार्य आप लोगों को करने पड़ेंगे अगर आप सही के साथ खड़े होते हैं तो। अगर आप नहीं होते तो फिर आप लोगों का चिल्लाना बिल्कुल गलत है कि हमारे साथ गलत हुआ है, तो फिर आपके साथ गलत होना ही चाहिए। अगर आप गलत के सही के खिलाफ नहीं, सही के पक्ष में नहीं बोल सकते तो आपके साथ गलत होना ही चाहिए। अब कुछ बोल रहे हैं, कुछ लोग अगर कमेंट करते हैं कमेंट बॉक्स में कि ये भर्ती विरोधी है, तो ठीक है, आपके हिसाब से मैं भर्ती विरोधी हूँ। फिर अगर मैं गलत के खिलाफ बोलना जानता हूँ तो मैं भर्ती विरोधी भी हूँ, सुनूंगा, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन मैं गलत सहन नहीं कर सकता।
भ्रष्टाचार हो और अगली में नहीं होगा, ये कौन गारंटी दे सकता है मुझे? वही एजेंसी हैं, वही सब कार्य करने वाले हैं, आप उनके खिलाफ कुछ बोलने नहीं वाले हो। उनहत्तर हज़ार में आप कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि वो सब भर्ती पाक साफ होगी? कोई दे सकता है इस चीज़ की गारंटी? तो गारंटी दे दीजिए कि अगली वाले में कुछ गड़बड़ होगी ही नहीं। तो मित्रों, आप सही के लिए बोलना सीखिए, नंबर्स दिए गए हैं, कंप्लेंट करना शुरू करिए आज ही से, ठीक है। और इसके बाद से अभी छः तारीख तक मैं आप लोगों को ज़्यादा परेशान नहीं करूँगा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं आपके पीछे, मैं लगातार आपसे संबंध बनाए रखूँगा, बनाया है तो आगे तक इसको लेकर जाऊँगा जब तक हम जीतेंगे नहीं, ठीक है मित्रों। तो बाकी सब आपको डिसाइड करना है, आपको कैसे डील करना है इन सब सिचुएशंस के साथ में। लेकिन मैं एक उम्मीद ये भी करूँगा कि आप पढ़ाई भी जारी रखें और ब्लेम करना बंद करें। एक बात मुझे बताइए, चलिए आपने याची कुछ बोल रहे हैं कि इतना लाख रुपया ले लिया, अरे यार दस लोग हैं, चलो मान लेते हैं आपकी बात, उनका खुद का भी कैरियर दांव पर है, जो लोग केस लड़ रहे हैं या इन्वॉल्व हैं उन लोगों का भी कैरियर दांव पर है, ठीक है। उनको अपने बीस लाख रुपए दस लोगों को दे दिए, एक आद, एक आदमी के हिस्से में आया भी कितना, दो लाख रुपया, उसमें से भी कुछ खर्च हो गया होगा, वकीलों को कुछ तो दिया होगा आपको दिखाने के लिए कि केस किया हुआ है। देखो मैं पूरी तरह से करप्ट हूँ, मैं किसी भी टीम का व्यक्ति क्यों ना हूँ, मैं पूरी तरीके से करप्ट हूँ। आपसे मैंने बीस लाख रुपया ले लिए, मेरी टीम में दस आदमी हैं, ठीक है। तो कुछ तो वकीलों को दिया होगा, कुछ भागदौड़ में भी खर्च हुआ होगा, कुछ रहने खाने में भी खर्च हुआ होगा, कुछ बचा होगा, मतलब पाँच सात लाख रुपये खर्च भी हो गए तो दस पंद्रह लाख रुपये बचा, तो दस लोगों में बांटा, डेढ़ लाख रुपया पर हेड आ गया। अब मुझे ये बताइए, डेढ़ लाख के लिए क्या मैं अपनी नौकरी दांव पर लगाऊंगा? अगर, अगर लगाऊंगा तो मुझसे बड़ा बेवकूफ़ इस दुनिया में कोई नहीं हो सकता, और आप ऐसा सोचते हैं तो आपसे बड़ा बेवकूफ़ इस दुनिया में कोई नहीं हो सकता, ठीक है। तो दोस्तों फालतू का दिमाग मत करिए, कुछ लोग उल्टे सीधे कमेंट्स डालते रहते हैं, सोच समझ कर कमेंट किए कीजिए जो भी करते हैं। आप दूसरे के मान प्रतिष्ठा को ठेस पहुंचाने का कार्य कर रहे हैं, ये ध्यान रखिए। अगर आपके मान के प्रतिष्ठा के बारे में पर्सनली कोई कमेंट करे तो आप सोचिए उसको आपको कितना बुरा लगेगा। तो इसीलिए जब भी बात करें संयम के साथ, ज़बान संभाल कर बात करें, जिससे भी बात करें ज़बान संभाल कर मतलब अपनी वाणी पर कंट्रोल रखकर। किसी के साथ जब आपको नहीं पता है सारी चीज़ें तो ना बोलें तो ज़्यादा बेहतर, ठीक है। तो मित्रों इसी के साथ ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा, मैं उम्मीद करूँगा कि आप गलत के खिलाफ बोलना शुरू करेंगे और जल्दी से जल्दी रिस्पॉन्स देंगे। आप किसी को नहीं पता तो सीबीआई की साइट खोलिए, सीबीआई की साइट पर उनकी ईमेल आईडी लिखी हुई है, मैं शेयर भी करवा दूंगा थोड़ी बहुत देर में ग्रुप्स में, ठीक है। तो इस कार्य को जल्दी से जल्दी सुचारू रूप से शुरू करिए, ठीक है। इसी के साथ धन्यवाद, शुभ रात्रि।